हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे INDIA GATE और साथ ही साथ इंडिया गेट के बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन भी ले लेंगे। तो चलिए देखते देखते आप इन्फॉर्मेशन भी लेते जाइए। तो इंडिया गेट के बारे में आप लोग सभी जानते होंगे कि ये इंडिया गेट जो है वो न्यू दिल्ली में है, मतलब नई दिल्ली में है। और इसे हिंदी में हम लोग कहते थे, कहते हैं अखिल भारतीय युद्ध स्मारक। और इसका जो पुराना नाम था उसे कहा जाता था ऑल इंडिया वॉर मेमोरियल, ठीक है। और इसे, आ, इसे जो है पहले world war, first world war यानी पहला विश्व युद्ध और थर्ड एंग्लो अफगान जो वॉर हुआ था अफ़गानिस्तान के साथ अंग्रेज़ों का, मतलब अंग्रेज़ों में तो सैनिक हमारे ही थे, तो इसीलिए उनकी मेमोरी में इसे बनाया गया है। ये जो है तकरीबन अस्सी हज़ार जो हमारे सोल्जर मारे गए थे उनके लिए ये मेमोरी है, एक बहुत ही सुंदर दिखने में है। और इसकी जो शुरुआत है, इसे कब बनाया गया था, इसकी जो नींव रखी गई थी वो फरवरी के 10 तारीख 1921, मतलब टेंथ फरवरी 1921 को ये स्टार्ट हुआ था। और ये 10 साल लग गए इसे बनाते बनाते। तो ये 12 फरवरी 1931 को इसका उद्घाटन किया गया। वो जो उद्घाटन हुआ था वो लॉर्ड इरविन ने किया था, ठीक है। उस टाइम वो हमारे यहाँ के वाइस रॉय थे हमारे देश के, ब्रिटिश इंडिया के अंतर्गत। और इसका जो डिज़ाइन है वो बहुत ही बेहतरीन है। और इसके डिज़ाइन को एक महान आर्किटेक्चर थे उस समय के, जिसने पार्लियामेंट भी बनाया था भारत का, तो उनका नाम है इरविन लुटियंस। तो इरविन लुटियंस ने बनाया था। वो दिल्ली में आप जो जो बिल्डिंग देखते हैं राजपथ के आसपास, वो उन्हीं के द्वारा बनाया गया था। और इसकी जो हाइट है वो है 42 मीटर और चौड़ाई में 9.1 मीटर है। ये ऑल इंडिया वॉर मेमोरियल है। आपको यहाँ पे बहुत सारे योद्धाओं के नाम दिखेंगे। तकरीबन 13,300 के ऊपर यहाँ पे जो हमारे सोल्जर मारे गए थे, इसमें हालांकि ब्रिटिश सोल्जर भी शामिल है, उनका भी नाम यहाँ पे लिखा गया है। और ये जो स्टोन है जिससे ये बिल्डिंग बना है, मैं तो यहाँ थर्माकोल से बना रहा हूँ, मगर ये जो बना है वो असल में एक अलग पत्थर से बना हुआ है। वो पत्थर जो है वो लाल पीला है स्टोन, और ये भरतपुर से स्पेशली मंगवाया गया था ये स्टोन। और ये जो इंस्पायर्ड कहाँ से हुआ है, मतलब एक ऐसा ही बिल्डिंग आपको पेरिस में भी दिखेगा। और साथ ही साथ गेटवे ऑफ इंडिया भी ऐसा ही है, क्योंकि गेटवे ऑफ इंडिया इससे पहले बना था 1913 में।
और साथ ही साथ जो पेरिस वाला बिल्डिंग है उसका नाम है डे ट्रियम्फे। तो ये जो पेरिस में बिल्डिंग है उससे इंस्पायर होकर बनाया गया था। तो भारत आज़ाद हो गया था। भारत आज़ाद होने के बाद भी इस पर कुछ चेंजेस लाए गए, जैसे कि यहाँ पे जॉर्ज पंचम की मूर्ति थी तो उसको हटवाया गया और उसको अभी दूसरी जगह पे स्थानांतरित करा दिया गया है। और साथ ही साथ जब इंडिया पाकिस्तान वॉर हुआ था 1971 का, तो उसके बाद 1972 में, क्योंकि दिसंबर में हुआ था 1971 में, और युद्ध जब ख़त्म हुआ बहुत सारे सैनिक मारे गए थे भारत के, तो उनकी मेमोरी में वहाँ पे अमर जवान ज्योति जलाई गई और साथ ही साथ वहाँ पे वॉर हेलमेट रखा गया, मतलब एक राइफल है और उसके ऊपर एक सोल्जर का हेलमेट, तो उसको एक साथ रखा गया है। तो ये इंदिरा गांधी के टाइम पे हुआ था और ये बहुत ही सुंदर है। तो चलिए दोस्तों, आप लोग इसे देखते रहिए और अगर ये वीडियो पसंद आता है तो हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब तो ज़रूर कीजिएगा। तो इस पे आप लोग देख रहे होंगे कि मैंने क्या-क्या चीज़ इस्तेमाल की है। यहाँ थर्माकोल है, यहाँ मास्किंग टेप है, यहाँ पे आपको टिश्यू पेपर भी मिल रहा है और कुछ हार्ड बोर्ड का भी इस्तेमाल है। ये जो साइड में मैं चिपका रहा हूँ ये हार्ड बोर्ड है और साथ में ग्लू गन का भी इस्तेमाल मैंने किया है और फेविकॉल का भी इस्तेमाल किया है। तो देखते रहिए और हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि हम इस तरह के वीडियो और भी आपको बनाते बना के दिखाते रहें। और नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर दीजिए ताकि हर एक वीडियो आपको अपडेट मिलता रहे, जब जब हम वीडियो बनाएं आप उसे देखिए। और ये बच्चों को भी बहुत हेल्प करता है। ऐसे ऐसे तरह के प्रोजेक्ट कभी-कभी स्कूल से आपको मिलते होंगे, तो उन बच्चों के लिए भी बहुत इम्पोर्टेंट रहेगा ये चैनल। इस चैनल में आप लोग और भी इस तरह के इम्पोर्टेंट वीडियोस देख पाएंगे जो प्रोजेक्ट करने में आपको मदद मिल सकती है वहाँ से। तो ये छोटे बच्चों के लिए भी ज़रूरी है और इन्फॉर्मेशन भी मैं देता रहता हूँ इन सब चीज़ों के बारे में। जैसे कि इससे पहले भी कुछ वीडियोस आप देख चुके होंगे जहाँ पे हमने भगत सिंह के बारे में, सुभाष चंद्र बोस के बारे में बहुत कुछ बताया है। तो हम यहाँ पे केवल आर्ट ही नहीं, उसके साथ साथ नॉलेज भी यहाँ पे देते हैं।
कदम कदम बढ़ाए जा, खुशी के गीत गाए जा, ये जिंदगी है कौम की, तू कौम पे लुटाए जा। कदम कदम बढ़ाए जा, खुशी के गीत गाए जा, ये जिंदगी है कौम की, तू कौम पे लुटाए जा।
शेर हिंद आगे बढ़, मरने से फिर भी तू न डर, उड़ा के दुश्मनों का सर जोशे वतन बढ़ाए जा। तू शेर हिंद आगे बढ़, मरने से फिर भी तू न डर, उड़ा के दुश्मनों का सर जोशे वतन बढ़ाए जा।